श्री कृष्ण जो अधर्म के नाश के लिए ही इस धरती पर अवतीर्ण हुए, बाल्यकाल से ही उनका सामना न जाने कितने ही शक्तिशाली योद्धाओं, राक्षसों और दैत्यों से हुआ। अपने शत्रुओं की न जाने कितनी अक्षौणी सेनाएं उन्होंने अकेले ही नष्ट कर दी। परंतु एक समय ऐसा भी आया जब उनका सामना एक अत्यंत पराक्रमी स्त्री से हो गया और उसके युद्ध कौशल ने श्री कृष्ण को भी चकित कर दिया। क्यों नहीं मार पाए श्री कृष्ण उस स्त्री को, ये जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। om ganpataye channel में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अवश्य करें। इससे हमें और भी अच्छा कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। स्कंद पुराण के महेश्वर कुमारिका अध्याय 44 के अनुसार एक समय इंद्रप्रस्थ में पांडव तथा श्री कृष्ण नाना प्रकार की बातें कर रहे थे, तो उस समय भीम पुत्र घटोत्कच उनसे मिलने आया। सबने बड़ी प्रसन्नता से उसे हृदय से लगाया। कुछ समय वहां व्यतीत करने के उपरांत घटोत्कच वापस लौट गया। तब युधिष्ठिर श्री कृष्ण से बोले, आप तो जानते ही हैं कि घटोत्कच का जन्म भीमसेन से हुआ है। ये उत्पन्न होते ही तरुण हो गया। मैं चाहता हूँ मेरे इस पुत्र को योग्य पत्नी प्राप्त हो। आप सर्वज्ञ हैं, बताइए इसके योग्य पत्नी कौन हो सकती है? श्री कृष्ण बोले, घटोत्कच के योग्य एक बड़ी सुंदर स्त्री है जो इस समय प्राग ज्योतिषपुर में निवास करती है। अद्भुत पराक्रम करने वाला जो मूर दैत्य था उसकी ये पुत्री है। मूर दैत्य बड़ा भयंकर था, वह मेरे हाथ से मारा गया। उसके मारे जाने पर उसकी पुत्री कामकंटकटा मुझसे युद्ध करने के लिए आई। वह अत्यंत पराक्रमी होने के कारण बड़ी भयंकर जान पड़ती थी। तब उस दैत्य कन्या के साथ महासमर में मैंने भी युद्ध आरंभ किया। मेरे शारंग धनुष से बड़े बड़े बाण छूटने लगे, परंतु मूर की पुत्री ने मेरे उन सभी बाणों को खड़ग से ही काट डाला। तब मैंने उसका वध करने के लिए अपना सुदर्शन चक्र उठाया। ये देख कामाख्या देवी मेरे आगे आकर खड़ी हो गई और इस प्रकार बोली, पुरुषोत्तम, आपको इसका वध नहीं करना चाहिए। मैंने स्वयं इसको खड़ग और खेटक प्रदान किए हैं जो अजय हैं। तब मैंने देवी से कहा, शुभे, मैं ही इस युद्ध से निवृत्त होता हूँ, तुम इस कन्या को मना करो। तब कामाख्या देवी ने उसे हृदय से लगाकर कहा, भद्रे, तुम युद्ध से लौट चलो। ये माधव युद्ध में दुर्जय हैं, कोई किसी प्रकार भी संग्राम में इन्हें मार नहीं सकता। संसार में ऐसा कोई वीर ना तो हुआ है और ना ही होगा जो इन्हें युद्ध में जीत सके। औरों की तो बात ही क्या है, साक्षात शंकर भी इनकी प्रशंसा करते हैं। बेटी, ये तुम्हारे भावी श्वसुर हैं, अतः इन्हें तुम प्रणाम करके युद्ध से हट जाओ, यही तुम्हारे लिए उचित होगा। तुम इनके भाई भीमसेन की पुत्र वधू होगी, इसीलिए अपने श्वसुर समान पूजनीय जनार्दन का तुम आदर करो। अब पिता के लिए तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए। इन श्री कृष्ण के हाथों से जो उनकी मृत्यु हुई है वह सर्वथा स्पृहणीय है, क्योंकि इनके हाथ से मरने पर अब तुम्हारे पिता सब पातकों से मुक्त होकर विष्णु धाम में चले गए।
देवी कामाख्या के ऐसा कहने पर मौरवी ने क्रोध त्याग दिया और मुझे प्रणाम किया। तब मैंने उसे आशीर्वाद देकर कहा, बेटी, तुम भगदत्त से सम्मानित होकर इसी नगर में निवास करो। यहाँ रहती हुई तुम वीर हिडम्बा कुमार को पति रूप में प्राप्त करोगी। इस प्रकार आश्वासन देकर मैंने कामाख्या देवी तथा मौरवी को विदा किया। फिर वहां से द्वारका होता हुआ मैं यहाँ आकर आपसे मिला हूँ। अतः वह मूर दैत्य की सुंदर कन्या ही घटोत्कच के लिए योग्य स्त्री है। एक बात और सुन लीजिए, उसने प्रतिज्ञा कर रखी है कि जो कोई भी मुझे किसी प्रश्न पर निरुत्तर करके जीत ले तथा जो मेरे सामने ही बलवान हो वही मेरा पति होगा। उसकी ये प्रतिज्ञा सुनकर बहुत से दैत्य तथा राक्षस उसे जीतने के लिए गए, किंतु मौरवी ने उन सबको परास्त करके मार डाला। यदि महापराक्रमी घटोत्कच ऐसी मौरवी को जीतने का उत्साह रखता हो तो वह अवश्य ही इसकी पत्नी होगी। आगे फिर पहले श्री कृष्ण, फिर भीम और अर्जुन के कहने पर घटोत्कच मौरवी से विवाह के लिए आकाश मार्ग से प्राग ज्योतिषपुर के लिए निकल पड़ा। जय श्री कृष्ण। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।